ओम सम शनिश्चराय नमः। मैं पंडित पवन कुमार पांडे आप लोगों के समक्ष पुनः हाजिर हूं। कोई ना कोई टॉपिक लेकर के आप लोगों के समक्ष उपस्थित होता हूं। तो आज शनि जयंती मनाई जाएगी और शनि जयंती पर शनि के प्रभाव को लेकर के, चाहे वो दुष्प्रभाव हो या चाहे शुभ प्रभाव हो, जिनके ऊपर, जिन राशियों के ऊपर शनि के साढ़े साती का प्रभाव चल रहा है, शनि के साढ़े साती से जो है कि सबसे ज्यादा परेशानियों में से जूझ रहे हैं, तो आज के दिन शनि के लिए करे कुछ खास उपाय। और शनिवार के दिन यानी कि परसों के दिन, दिन शनिवार के दिन भी मॉर्निंग के समय सूरज निकलने से पहले तक का आप ये उपाय कर सकते हैं। यानी कि 19 मई 2023 से लेकर के 20 मई दिन शनिवार तक सुबह छह बज के पचपन मिनट तक जो है कि आप इस उपाय को कर सकते हैं। भगवान शनिदेव को सरसों के तेल, उड़द, काला कपड़ा, एक कील लेकर के उनको अर्पित करें और साथ में ओम सम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जो है कि जाप करें या शनि चालीसा का जो है कि पाठ करें। साथ में आपको हनुमान चालीसा या हनुमान अष्टक का जो है कि पाठ करना बिल्कुल ना भूलें। इससे शनिदेव होंगे प्रसन्न और अगर शनिदेव अगर प्रसन्न हैं तो निश्चित रूप से कि जो आपके ऊपर शनि का साढ़े साती या शनि की ढैया, जिस पर आप सबसे ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, इसमें थोड़ा सा आसान आपको अच्छा मिलेगा। क्योंकि शनि अगर प्रसन्न है तो निश्चित रूप से है कि, कि आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां रहेंगी। शनिदेव की अगर कृपा हुई तो नाना प्रकार के आपके बन बिगड़े हुए काम भी जो हैं कि बन सकते हैं। तो इसलिए आज के दिन शनि जयंती की उपलक्ष्य में आप दान कर सकते हैं। दान में आप खिचड़ी भी खिला सकते हैं, अन्य दान कर सकते हैं, गरीबों को चप्पल, कंबल इत्यादि चीजें जो हैं कि आप दान कर, कर सकते हैं। और अगली मॉर्निंग के में सूरज निकलने से पहले ही आप जो है भगवान शनिदेव को भी जो है कि शनिवार के दिन शनि जो मांगने वाले आते हैं उनको अपनी आ, लोहे की कटोरी में अपनी छाया देख करके उनको आप दान करें। ये जो सबसे ज्यादा शुभ माना जाएगा। और इस दिन अगर हो सके तो शनि मंदिर के समक्ष बैठ करके ओम सम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जो है कि जाप करें तो निश्चित रूप से है कि शनिदेव की प्रसन्नता, शनिदेव की कृपा जो आपके ऊपर चल रहा है उसके दुष्प्रभाव से जो है कि आप बच सकते हैं। क्योंकि शनि न्याय के देवता है, जैसा आपने कर्म किया है उसके अनुसार जो है कि आपको फल की प्राप्ति अवश्य होगी। शनि के साढ़े साती या ढैया, शनि का साढ़े साती मकर राशि, कुंभ राशि तथा मीन राशि पर है और ढैया कर्क और वृश्चिक पर है। तो ये जो पांच राशियां हैं, इन पांच राशि के, के जातकों के लिए सबसे उत्तम होगा। इस शनि जयंती को बिल्कुल धूमधाम से जो है कि आपको मनाना चाहिए। जितने रेमेडी, जितने उपाय शनि के लिए हो, से शनि ग्रह पीड़ा निवारण का इस दिन उपाय होना चाहिए। इस दिन वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा आप उपाय भी करा सकते हैं। इसका शनि ग्रह पीड़ा निवारण का जाप भी जो है किया जा सकता है, जो कि अति उत्तम और अत्यधिक लाभप्रद रहेगा आपके लिए। तो इसलिए लिए शनिवार के दिन जो है कि भगवान शनिदेव की पूजा अर्चना करें। हो सके तो नीले कलर का फूल लेकर के आप 108 फूल ले लीजिए। उपाय महा उपाय है, 108 फूल आप ले लीजिए नीले कलर का, और आपको हर फूल भगवान शनिदेव को अर्पित करना है। ओम सम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करते हुए। और दीपक जलाएं आप तो पहले सबसे नीचे आपको काला उड़द रखना है, काला उड़द के ऊपर आपको एक दीपक जलाना है सरसों के तेल का, फिर बैठ करके ओम सम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जो है कि आपको जाप करना है। इससे शनिदेव होंगे प्रसन्न। तो शनि के साढ़े साती या शनि के ढैया जो आपके ऊपर चल रही है उसका दुष्प्रभाव जो है कि कम होगा, और जब दुष्प्रभाव कम होगा तो निश्चित रूप से कि आपकी परेशानियां खत्म होगी। और खास करके मकर और कुंभ राशि के जातकों के लिए मैं बताना चाहूंगा कि बहुत अच्छा समय हो सकता है। भगवान शनि देव को जितना ज्यादा से ज्यादा आप प्रसन्न करेंगे उतना आपके लिए लाभकारी, क्योंकि मैं देख रहा हूं यहां पर कि इस कुंभ राशि के जातकों के लिए और मकर राशि के जातकों के लिए काफी जो है कि परेशानियों की स्थिति में जो है कि गिरे हुए हैं, क्योंकि पीछे किए गए कार्यों को आज जो है कि उनको एहसास करना पड़ रहा है कि हम इतनी अगर पहले से अगर सुधर गए होते या पहले से स्थितियां अगर हम संभल गए होते तो आज इतनी परेशानियां नहीं होती हैं। बिल्कुल सही समझा है आपने, लेकिन आज इसलिए एक परमात्मा ने आपको शुभ अवसर प्रदान किया है कि आपने जो गलतियां की हैं उनको सुधारने का समय जो है कि आपको मिला है। तो शनिदेव को इस प्रकार से जो है कि कर सकते हैं आप प्रसन्न, शनि की कृपा जो है कि आप पा सकते हैं। और इस दिन दोनों दिन की मैं बात करूंगा, आज भी और आपको कल भी हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान अष्टक का जो है कि पाठ आपको अवश्य करें, साथ में शनि चालीसा का जो है कि पाठ आप अवश्य करें। इससे शनिदेव होंगे प्रसन्न और मिलेगा आपको लाभ और हो जाएंगे आप मालामाल। तो वीडियो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ में, तब तक इजाजत दीजिए, नमस्कार।